जब भी अमीर होने की बात होती है, धनवान होने की बात होती है, तो बहुत सारे लोगों के दिल में, बहुत सारे लोगों के दिमाग में एक ही सवाल आता है। सवाल सीधा सा है कि हम अमीर बन पाएंगे कि नहीं। अगर आपका भी यही सवाल है तो आज मैं आपको पांच ऐसे संकेत बताने वाला हूँ, पांच ऐसी बातें बताने वाला हूँ जो कि हर इंसान को अमीर बना सकते हैं। मतलब अगर आपके अंदर ये पांच संकेत हैं, अगर ये पांच बातें आपके अंदर हैं, तो निश्चित रूप से आप अमीर बनेंगे, अपने आप को बहुत धनवान बना पाएंगे और आप पैसे की कमी की वजह से या पैसे की वजह से कभी भी किसी प्रॉब्लम में नहीं आएंगे। बात करें इन संकेतों की तो इसमें पहला संकेत ये है कि आप अपनी आमदनी से कम में अपना गुजारा करते हैं। आप कभी भी अपनी आमदनी से ज़्यादा पैसे खर्च नहीं करते। बहुत सारे लोग होते हैं, इनफैक्ट आज के वक्त तो ऐसे कई लोग हैं जो हर महीने अपनी आमदनी से ज़्यादा पैसा खर्च करते हैं। कुछ लोग कर्ज लेकर के खर्च करते हैं, कुछ क्रेडिट कार्ड से खर्च करते हैं, कुछ ओवरड्राफ्ट लेकर के खर्च करते हैं और फिर बाद में उसको चुकाने में लगे रहते हैं, लगे रहते हैं, लगे रहते हैं। अगर आप उनमें से एक हैं जो कभी भी किसी भी कंडीशन में अपने महीने की पूरी तनख्वाह को, पूरी आमदनी को एक महीने में खर्च नहीं कर देते, तो आप निश्चित रूप से अमीर बनने में कामयाब हो जाएंगे। इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप कितना कमाते हैं। हो सकता है आज आपकी इनकम बहुत कम हो, लेकिन इनकम बढ़ेगी ये बात भी तय है। और जब आपकी इनकम बढ़ेगी तो जो गैप है, जो खर्चों में कमी का गैप है, मान लीजिए कि आप हर महीने दस हज़ार कमाते हैं और सिर्फ पाँच सौ रुपये बचा पाते हैं, लेकिन ये भी कम नहीं है। अगर आज आप पाँच सौ रुपये कमा रहे हैं, आप अपने खर्चों को कम करने की कोशिश कर रहे हैं, खर्चों को कम रखने की कोशिश कर रहे हैं और धीरे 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 आपकी इनकम बढ़ेगी। जब आपकी इनकम बढ़ेगी तो जो खर्चों से बचा हुआ पैसा है, जो बचत है, वो भी बढ़ती रहेगी। और जब ये बचत बढ़ती रहेगी तो यही आपके इन्वेस्टमेंट में जाएगी, आपको अमीर बनाने की दिशा में पहला कदम बनेगी। तो अगर आप अपने खर्चों को अपनी आमदनी से कम रखते हैं तो ये एक संकेत है कि आप अमीर बन सकते हैं। अगर आप उनमें से हैं जो हमेशा ही ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कमाने में लगे रहते हैं, तो ये एक दूसरा संकेत है कि आप अपने आप को अमीर बनाने में कामयाब हो जाएंगे। बहुत सारे लोग होते हैं जो नाइन टू फाइव या टेन टू सिक्स जॉब करते हैं और उसके बाद सोचते हैं ठीक है यार थक गए, अब और कितना काम करेंगे, अरे अब नहीं करना यार, आते हुए भी दो घंटे लग गए थे, अब थोड़ा टीवी देखूंगा, आराम करूंगा। ये अगर आप इनमें से एक हैं तो आप अमीर नहीं हो सकते। लेकिन अगर आप उनमें से हैं जो नाइन टू फाइव जॉब करते हुए भी ये सोचते हैं कि यार दो घंटे का काम मिल जाए तो दो घंटे और कमा लूँगा, तो निश्चित रूप से आप अमीर बनने में कामयाब हो जाएंगे। ध्यान रखिएगा, पैसा या आपकी संपत्ति हमेशा ही आपके एफर्ट के मुकाबले आपको मिलता है। पैसा is directly proportional to your effort. अभी आप स्मार्ट वर्क करते हैं, हार्ड वर्क करते हैं, उससे फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन वर्क करना ज़रूरी है। अगर आप अपने एफर्ट नहीं करेंगे, आप अपनी कोशिश नहीं करेंगे ज़्यादा पैसे कमाने के लिए, तो आप ज़्यादा पैसे कमा भी नहीं सकते। और जब ज़्यादा पैसे कमाएंगे नहीं तो ख़ुद को अमीर बनाएंगे कैसे? तो अगर आप हमेशा ज़्यादा पैसे कमाने की कोशिश में लगे रहते हैं, उसके लिए मेहनत करते हैं, तो ये दूसरा संकेत है कि आप खुद को अमीर बनाने में कामयाब हो जाएंगे। अमीर होने के लिए तीसरा संकेत ये है कि आप अपने खर्च करने के पहले पैसे बचाते हैं और उसको इन्वेस्ट करते हैं। इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप कितने पैसे बचा रहे हैं, कितने पैसे इन्वेस्ट कर रहे हैं, लेकिन अगर आप हर महीने अपने खर्च को करने के पहले पैसे को बचाते रहते हैं, उसको इन्वेस्ट करते रहते हैं, तो आने वाले वक्त में यही सेविंग, यही इन्वेस्टमेंट आपको कंपाउंडिंग की पावर से पैसे बढ़ाती रहेगी। मैंने इस बारे में पहले भी कई बार कहा है, फिर से कहता हूँ कि अगर आप आज सौ रुपये सिर्फ दस प्रतिशत रिटर्न के हिसाब से जमा करते रहते हैं और हर साल आपको उसमें सिर्फ दस प्रतिशत रिटर्न मिलता है, तो सात, साढ़े सात, आठ साल में वही पैसा दुगना हो जाएगा और आठ सोलह सालों में वही पैसा चार गुना हो जाएगा। और ये कंपाउंडिंग की पावर आपको बढ़ती रहेगी, बढ़ती रहेगी, बढ़ती रहेगी। तो आप छोटे अमाउंट से भी अगर सेविंग कर रहे हैं, इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, तो आने वाले वक्त में आप खुद को अमीर बनाने में कामयाब हो जाएंगे, ये भी तय है। तो इस बात का भी ध्यान रखिए, ये तीसरा संकेत है। अमीर बनाने का जो चौथा संकेत है वो ये है कि आपके दोस्त बहुत अच्छे हैं। अधिकतर केसेज में क्या होता है कि बहुत सारे लोग ऐसे दोस्तों को लेकर के घूमते हैं जो कि उनको हमेशा गिराने में लगे रहते हैं। अगर आपके ऐसे दोस्त हैं जो आपको बढ़ाने की कोशिश करते हैं, आपको पीछे से पुश करते हैं कि नहीं तू ये बेहतर काम कर, तू करेगा तो तेरे लिए अच्छा होगा। अगर आपके ऐसे दोस्त हैं जो आपको बुरी आदतों से दूर रखने में मदद करते हैं, अगर आपके ऐसे दोस्त हैं जो आप बुरी आदतों की तरफ जा रहे हैं तो आपसे कहते हैं कि रुक, नहीं जाना, ये गलत है, तो यकीन जानिए आप खुद को अमीर बनाने में ज़रूर कामयाब हो जाएंगे। अब ये बहुत मुश्किल होता है अच्छे दोस्तों को ढूंढना, लेकिन मैं आपसे यही कहूँगा कि अगर आपके अच्छे दोस्त नहीं हैं कोई बात नहीं, लेकिन बुरे दोस्तों की संगत में मत रहिए। बुरे दोस्तों की संगत से आप दूर हो जाएंगे तो आप अच्छे दोस्तों की तरफ जा पाएंगे, और अच्छे दोस्त जब तक ना मिलें तब तक किताबें आपका सबसे अच्छा दोस्त बन सकती हैं। आपके पास में यूट्यूब का ऑप्शन है, यूट्यूब पर आप बहुत अच्छे दोस्त बना सकते हैं उनसे सीख करके। हो सकता है ये वन वे कम्युनिकेशन हो, हो सकता है कि ये कम्युनिकेशन ऐसा रहे जिसमें आपको कभी रिजल्ट ना मिल पाए, रिस्पांस ना मिल पाए। रिजल्ट हमेशा मिलेगा, सॉरी फॉर दैट, रिजल्ट हमेशा मिलेगा, रिस्पांस ना मिल पाए, लेकिन फिर भी अगर आप ऐसे दोस्त बनाते हैं तो भी आप खुद को बेहतर बनाने में कामयाब हो जाएंगे, आप अमीर बनाने में कामयाब हो जाएंगे।
तो अच्छे दोस्तों को चुनिए। अगर आपके दोस्त अच्छे हैं तो ये चौथा संकेत है कि आप अमीर बन सकते हैं। और जो पांचवा संकेत है वो ये है कि आप हमेशा ही सीखते रहते हैं। अगर आप हमेशा सीखते रहेंगे, अगर आप हमेशा सीखने के लिए तैयार रहेंगे, हो सकता है आपके पास में हमेशा इतना टाइम ना हो, लेकिन अगर आपके पास में दस सेकंड का वक्त है और दस सेकंड में आपने किसी से कोई नई बात सीख ली और आप इस बात को सीख करके अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट करते हैं, तो आप खुद को अमीर बनाने में कामयाब हो जाएंगे। क्या होता है कि यहाँ पर बात वक्त की नहीं है, बात है माइंडसेट की। मैं उन लोगों में से हूँ जो चींटी से भी सीखने के लिए तैयार रहते हैं और इस बात का मुझे हमेशा फ़ायदा मिलता है। जब हम सबसे सीखने के लिए तैयार रहते हैं तो हमारा दिमाग खुला रहता है। हमारा दिमाग खुला रहता है तो हम आइडियाज़ को एक्सेप्ट करते हैं, हम मौक़ों को एक्सेप्ट करते हैं, हम बातों को समझते हैं और उन बातों को समझ करके, सीख करके अपनी लाइफ को बेहतर बनाते हैं। इसी के लिए कहता हूँ कि अगर आप सीखने को तैयार हैं तो ये पांचवा संकेत है कि आप अमीर बनेंगे, और अगर आप अभी तक सीखने को तैयार नहीं हैं तो सीखने के लिए खुद को तैयार कर लीजिए। यकीन दिलाता हूँ दोस्तों, अगर आप इन पांच संकेतों को अपने अंदर ढूंढ सकते हैं तो आप खुद को अमीर बनाने में भी कामयाब हो जाएंगे। तो इन संकेतों को अपने अंदर ढूंढिए, नहीं है तो डेवलप करिए, क्योंकि ये सारी बातें डेवलप की जा सकती हैं, और खुद को बेहतर बनाइए, अमीर बनाइए। मुझे उम्मीद है कि आप इस वीडियो से फ़ायदा उठाएंगे, तो वीडियो से फ़ायदा उठाइए और मुझे विदा दीजिए। मैं आपसे मिलूंगा अगले वीडियो में, तब तक अपना प्यार और वक्त देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।